हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल गोर्टू सक्सस में फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले चैनल के नाम है गोर्टू सक्सस अगर आप NET, GRF, PGT, GIC या फिर Assistant Professor Exam की तयारी कर रहे हैं शुशौल जी से तो इस चैनल के साथ जूड़कर आप यहां से अपने study को complete कर सकते हैं प्लेलिस में उन सभी वीडियोस के folders मिल जाएंगे आप वहां से उन वीडियोस को देख सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट कोशन है, यह तर्क किसने प्रस्तुत किया है कि आधुनिक और धोगिक समाज में अलक थलक एकाकिये परिवार ही परिवार का समान स्वरूख है ओप्शन्स नेख लिजे, ओप्शन्स में हैं मर्टन, पार्संस, माक्स, पैरी तो यहाँ पर फर्स्ट कोशन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, पार्संस, ओप्शन भी यहाँ पर राइट आंसर है, पार्संस ने एकांतिक नाभिक जो परिवार है, यह इस परिवार की बात उन्होंने अमेरिकी समाज में बताया है कि अमेरिकी समाज में इस तरह का परिवार देखने को उन्हें मिला है, ठीक है, आधुनिक और धोगिक समान में परिवार का जो एकांतिक नाभिकी परिवार का जो कह सकते हैं स्वरूप है, उसकी बात पार्संस ने कहिए, और यह नातिदारी व्यवस्था से क्या बताया है इसको अलग बताया है, ठीक है, और पार्संस कहते हैं सरशना की दरस्टी से क्या है, अलग है, अलगावी क्रत होता है सरशना की दरस्टी से, और ऐसे परिवार में पती पतनी और उनके जो अन्मेरिट बच्चे होते हैं, वो पाई जाते हैं ऐसे परिवार में, ठीक है, और प्रे की गई इस्त्री के साथ विभा करना कहा जाता है दैव विभा, आश विभा, असुर विभा या फिर प्रजापत्य विभा तो यहाँ पर second question का right answer क्या हो जाएगा असुर विभा, option C यहाँ पर right answer हो जाएगा, ठीके एक निम्न कोटी का विभा है वो असुर विभा बताय गया है और इसमें कन्या का जो पिता होता है वो कन्या का मूल लेकर विभा करता है ठीके और इस विभा को बेटी बेचना कहकर की इस विभा के आलोशना भी कही जाती तो ऐसे भी पूछा जा सकता है बेटी बेचना या बेटी बेचवा विभा कौन सा है तो वो असुर है वहर समाज की जो समाजिक स्तरीकरण की विवस्था है उससे जुड़ी होती है आप बताना है कि किस विचारक का यहां मानना है ओप्शन्स में हैं मार्क्स, ग्लास, श्रिनिवास, सोरोकिन तो यहां पर थर्ड कुश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा सोरोकिन ओप्शन्स डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा सोरोकिन ने अपनी बुक शोशल मोबिलिटी में सबसे पहले समाजिक गतिशीलता का विवस्थत तरीके से वर्णन किया था ठीक है विवस्ते तरीके से उन्होंने बात की थी समाजिक गतिशीलता की सबसे पहले सोरोकिन ने किस बुक में तो सोशल मोबिलिटी बुक है जिसमें सोरोकिन ने इसकी बात की थी अब गतिशीलता है क्या तो उसके बारे में क्या कहते हैं कि कोई व्यक्ती है ठीक है एक व्यक्ती या कोई व्यक्ती या वस्तु लेलो कोई या कोई मूल है या मानो किरिया के द्वारा मानो द्वारा बनाए गई या मानो द्वारा परिवर्तित की गई किसी भी चीज में या वस्तु में या मूल्यों में, जब एक स्थिती से दूसरी स्थिती में कोई भी परिवर्तन देखने को मिलता है, तो उसको हम समाजिक गतिशीलता कहेंगे, ठीके, कोई व्यक्ति है, कोई मूल्य है, या फिर कोई वस्तु है, ठीके, जिसे मानवद्वारा निर्मित किया गया है, मानवद्वारा बनाया गया है, या फिर मानवद्वारा उसमें क्या है, परिवर्तन किया गया है, ठीके, उस वस्तु में, व्यक्ति में, या मूल्य में, तो किसी भी चीज में, ठीके, कोई भी चीज है इनमें से, उनमें जब एक स्थिति से जब दूसरी स्थिति में परिवर्तन देखने को मिलता है तो वो ही समाजिक गतिशिलता कहलाता है ठीक है तो option D यहाँ पर right है next है यह किसका मत्था की भौतिक अस्तित्य की आवशक्ता ही समाज का आधार है तथा यदि इस आवशक्ता की पूर्ती के लिए मानव वहवारों को सामोहिक रूप से संगटित नहीं किया जाता तो समाज नहीं होता ओप्शन देख लीजे पार्संस, दुर्खी, स्पेंसर और माक्स तो यहाँ पर फोर्थ कोर्शन का right answer क्या हो जाएगा किसका कहना है माक्स का कहना है option D यहाँ पर right answer है next है या किसका मत है कि समाज शास का मुख्य कार्य समाजिक व्यवस्था में मूली उन्मेश के प्रतिमानों के संस्था करण का परिक्षन करना है options में है Compt, Durkheem, Weber, Parsons तो fifth का यहाँ पर right answer क्या हो जाएगा Parsons, option D यहाँ पर right answer हो जाएगा इनकी कुछ important books है जैसे कि the structure of social action, the structure of social action, the social system, ठीक है second कौन सी है the social system, third है social structure and personality social structure and personality, ठीक है the social system and the structure of social action तो यह कुछ important books थी Parsons की, option D यहाँ पर right है next है किसने कहा है कि पश्मिक्रत अभिजातों में वर्ग गटबंधन, जाती गटबंधन की तुलना में अधिक महतपून है options देख लिजे, MS गोरे, SC दुबे, आंद्रे बेते, IP तिसाई तो यहाँ पर six question का right answer क्या हो जाएगा आंद्रे बेते, option C यहाँ पर right answer है next है, यह किसकी मानिता है कि मानव जीवन के किसी भी पहलू का मूल तत्व विप्री दिशाओं में विरूधी तत्वों के सहस्तत पर आधारित है options देखिए, Marx, सीमेल, कोजर और वेवर है तो यहाँ पर right answer क्या है option B, सीमेल next है, cast, old and new के लेखा कौन है cast, old and new, यह जो बुक है, वो किसकी है options पे है, योगेंद्र सिंग, आंद्रेवेते, एर देशाई, डीपी मुखरजी तो यहाँ पर right answer क्या है, cast, old and new, आंद्रेवेते की हो option B, यहाँ पर right answer है next है, निमने में से किसने कहा है कि समाजिक सांस्कतिक परिवर्तन के सद्धान कारों में किसने यहां तत्थ प्रेक्षित किया है कि परिवर्तन बाहे कार को द्वारा समर्थन पाते हुए व्यवस्ता के भीतर से घटित होता है तो यहाँ पर right answer क्या होगा option D, Sorokin इनको जो Sorokin है उनको रूसी अमेरिकन समाज शास्ति कहा जाता है तो यह ध्यान रखिएगा पूछा जा सकता है रूसी अमेरिकन समाज शास्ति कौन है तो Sorokin है and Harvard University में sociology की यह पहले professor भी थे और इन्होंने समाज शास्त्र समाजिक सांस्कृतिक घटनाओं के समान, स्वरूपो, प्रारूपो और अनेक प्रकार के अन्य संबंधों का समान विज्यान है जो sociology है उसको समाजिक सांस्कृतिक घटनाओं के सामान स्वरूपो, प्रारूपो और अनेग प्रकार के अन्य सम्बंधों का सामान विज्ञान बताया था Option D यहाँ पर राइट है सोरोके Next है कमार जन्जाती का अध्यन सबसे पहले किस ने किया था सबसे पहले पूछा गया है Options में है तो यहाँ पर 10th का राइट आंसर क्या है स्सी दूबे Option B यहाँ पर राइट है Next है छोर का एक गाउँ, पुस्तक के लेखक कौन है Options है जी एस घुरिये, लुजियमो, दी अन्मजूमदार तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा डी अन्मजूमदार, Option D यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा Next है अपराधी वहवार की व्याख्या करने के लिए किसने भूमिका सध्धान्द एवं स्वा के सध्धान्द को प्रतिपादित किया है Options में है आरके मर्टन, सदर्लैंड, शौ एन्मेक के जी एच मीट तो यहाँ पर राइट आंसर मीट है Option D यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा Next है निमन में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है यह बताया गया है ठीक है, सही नहीं है, यह बताना है Options देख लिएजे एक एरा है, समाजिक विजातियता आधुनिक समाज में वस्तु विनमे मूलक अर्थववस्था पुन्जिवादी समाज में प्रोधोगी की प्रधानता उत्तर और धोगिक समाज में उत्पादन अर्थववस्था और धोगिक समाज में तो वस्तु विनमे मूलक अर्थववस्था पुन्जिवादी समाज में नहीं देखने को मिलती है, option B यहाँ पर right answer है next है, रानी खेडा जो गाउं है, उसका अध्धिन किस ने किया option ने है, ओस्कर लेविस, B.R. चौहान, मैकिम मेरिट, D.N. मजूमदार तो यहाँ पर right answer क्या है, रानी खेडा गाउं है, उसका right answer ओस्कर लेविस है, इन्होंने इस पर अध्धिन किया हुआ है, option A यहाँ पर right answer है टेपो जिलान गाउं के रामपूर और मेक्सिको पर इनका अध्धिन रहा है और उसके आधार पर ही कुछ कॉंसेप्ट दिये थे, जैसे कि ग्राम सर्व देश्यता और गुट समाज की भी इन्होंने बात की थी, यह कुछ कॉंसेप्ट इन्होंने दिये हुए है, ओस्कर लेविस ने, option A यहाँ पर right है नेक्स्ट है, लिंटन ने प्रदत और अरजित प्रस्थतियों में भेध अपनी किस पुस्तक में किया है, अब बुक बतानी है, options देख लिजे, the tree of culture, the study of man, man and society, and option D में है, इनमें से कोई नहीं, तो यहाँ पर right answer क्या हो जाएगा, the study of man, option B, यहाँ पर right answer हो जाएगा, ठी study of man में ही प्रदत और अरजित प्रस्थति में इन्होंने अंतर किया था, ठीक है, यह 1936 में थी बुक आई थी, और इसके अलावा इनकी जो बुक है, the cultural background and personality है, ठीक है, the cultural background and personality है, the tree of culture, यह भी इनहीं की ही है, ठीक है, लेंटन की ही बुक है, तो यह भी धियान रखेगा, option B यहाँ पर राइट है, next है, द्वैत्तिक समुहों को शीत जगत का नाम दिया है, options है, मैकेवर एंड पेज, लेंडेस, ओगवन एन निमकॉफ, कुले, तो यहाँ पर राइट आंसर लेंडेस हो जाएगा, option B, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, next है, कोई शल्ले चिकत सक अपने मरीज के शत्रों के उकसाने पर उस मरीज के पेट में कैची छोड़ देता है, शल्ले चिकत सक की यहाँ क्रत, यानि कि यह जो किरिया है, वो क्या कहलाएगी, तो यह श्वेत वसन अपराद कहलाएगा, option B, यहाँ पर राइट आंसर है, यह concept किसका है, आप सबी जानते हैं, Southern Land का है, Southern Land आधुनिक अपराद शास के जनक माने जाते हैं, यह भी आपको धियान रखना है, Southern Land आधुनिक अपराद शास के जनक माने जाते हैं, और इनका क्या कहना था, कि जो अपराद है, वह एक सीखा हुआ वहवार है, अपराद क्या है एक सीखा हुआ वैवार है किसने कहा है सदर लैंड ने कहा है ठीक है तो ये बाते भी आपको ध्यान रख नहीं है option B यहाँ पर right है next है निमलिकित में से कौन सा एक आदिम अर्थववस्था की विशेश्था नहीं है options देख लिजे प्रोधोगिक सहायता का पोड़ अभाव वस्तो विरिमे का इस्तर जीवर निर्वा का इस्तर लाभ प्राप्ति का इस्तर तो आदिम अर्थववस्था की विशेश्था नहीं है ये पूछा गया है तो यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर लाभ प्राप्ति का लक्ष option D यहाँ पर राइट आंसर है next है निम्न अवधार्णाओं में से किस एक पर अगस्त कॉम्ट ने समाजिक परिवर्तन के अध्यन के लिए विशेश बल दिया है समाजिक परिवर्तन के अध्यन के लिए विशेश बल दिया है अब options एक लिजे प्रत्यक्षवाद, विज्ञानों का संस्तराण, समाजिक प्रगती और समाजिक विवस्था तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रत्यक्षवाद हो जाएगा नेक्स्ट है जेच हट्टन के अनुसार भारत वश की प्राचिंतम प्रजाती थी नॉर्डेक, नीग्रेटो, मंगोलाइट, प्रोटो औस्ट्रिलाइट तो हट्टन के अनुसार पूछा गया है तो प्रोटो औस्ट्रिलाइट, ओप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है, शेव समुद्रम प्रपात किस नदी पर है क्रश्ना, प्रियार, कावेरी, मांडवी नदी तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा कावेरी नदी, ओप्शन C यहाँ पर राइट आंसर है यह करनाटक में नदी है ठीके, और यह जो जल प्रपात है वो आयतन की द्रस्टी से भारत में सबसे बड़ा जल प्रपात है यह जो जल प्रपात है, शेव समुद्रम, यह आयतन की द्रस्टी से भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात है और कावी निरिंदे कहा है यह कहाँ पर है यह देखने को मिलेगा आपका जलप्रपात शिव समुद्रम करनाटक में option C यहाँ पर right answer है next है क्योटो प्रोटोकॉल किस से संबंदित है options में है ozone अपशय, खतनाक अपसिस्ट, जलवायू परिवर्तन, नाभिकी उर्जा तो यहाँ पर right answer क्या हो जाएगा जलवायू परिवर्तन option C यहाँ पर right answer हो जाएगा क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतरास्टी संधी या अंतरास्टी समझोता है जिसे की ओधोगिक देशों के द्वारा जो greenhouse gas थी उसके उतसर्जन पर यह protokoll प्रथिबंध लगाता है क्योटो प्रोटोकॉल अंतरास्टी संधिय समझोता है जोकि ओधोगिक देशों के द्वारा जो greenhouse gas के उतसर्जन गैस का होता था उस पर रोक लगाता है और यह जो प्रोटोकॉल है उसका उद्देश प्रत्विको जलवायू परिवर्तन जैसे यह जो वैश्विक परेवर्णी जो आपता है समस्या है उससे बचाना है ठीक है तो यह उसका उद्देश था औप्शन C यहाँ पर राइट है नेक्स्ट है निम्निमे से ग्रीन हाउस गैसों में कौन सी वायू मंडल में लगुतम समय तक ठहर पाती है क्लोरो फ्लोरो कार्बन, कार्बन डियोकसाइड, मिथेन, नैट्स ओकसाइड तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा सबसे कम समय तक रहती है मिथेन, ओप्शन C यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, नेक्स्ट है शार्दा अधिनियम के अंतरगर, लड़कियों एवं लड़कों के विभा की नियुनतम आयू क्रमशा कितनी निर्धारित की गई थी, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है, 14 एवं 18 यानि कि 14 किस की थी लड़की की थी और 18 किस की थी लड़की की, ओप्शन B यहाँ पर राइट आंसर है, डॉक्टर हर विलाश शार्दा के प्रयास से ही एक बाल विभा निशेत कानून बनाया गया था, ठीक है, ओप्शन B यहाँ पर राइट है, नेक्स्ट है, भारत का वक कौन सा स्थान है, जहां बंगाल की खाड़ी, अरब सागर तता हिंद महासागर मिलते हैं, ठीक है, बंगाल की खाड़ी, अरब सागर तता हिंद महासागर यह तीनों ही मिलते हैं, किस स्थान पर, कन्या कुमारी, इंद्रा पॉइंट, नागर कोईल, या फिर रामेश्वरम तो यहाँ पर right answer क्या हो जाएगा कन्या कुमारी option A यहाँ पर right answer हो जाएगा यह कहां है तमिलाडू में है और प्राइद उपिय भारत के अंतिम छोर पर है option A यहाँ पर right answer है next है भारते समिधान की प्रस्तावना में निम्ने में से किस स्वतंतरता का वर्णन नहीं किया गया है विचार की स्वतंतरता, विचार प्रकट करने की स्वतंतरता, विश्वास की स्वतंतरता, आर्थिक स्वतंतरता तो यहाँ पर आर्थिक स्वतंतरता की बात नहीं की गई है, option D यहाँ पर right answer है, समाजिक, राजनेतिक, न्याय, विचार, अभिवेक्ति, विश्वास की, धर्म और उपासना की स्वतंतरता की बात की गई है, लेकिन आर्थिक स्वतंतरता की बात नहीं की गई है, option D यहाँ प द्वारा ठीक है यह बताना है तो यहाँ पर 44 जो सविधान शंशोधन हुआ था उसके द्वारा हुआ था option C यहाँ पर right answer है ठीक है यह हुआ कब था 1978 में अधिनियम ठीक है 44 जो संपत्ति का मूल अधिकार है उसका अंत कर दिया गया था और संपत्ति का जो संपत्ति है उसको एक कानूनी अधिकार का दर्जा दे दिया गया था ठीक है कानूनी अधिकार का इसे दर्जा दे दिया गया तो option C यहाँ पर right है नेक्स्ट हैं सम्मिधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे है? व्याख्या करने का अधिकार पूछा गया है अंतिम अधिकार किसे है? उप्शन्स में है राष्टपती, लोकसवाध्यक्ष, सर्वोच नियाले, प्रधान मंत्री तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो ये मानव जाती द्वारा प्रयोक्त नविंतम रणनीती है, प्राधिकरत रखने वाले से परामश, निगमनात्मक तर्क, वैज्ञानिक चिंतन या फिर आगमनात्मक तर्क, तो यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर, वैज्ञानिक चिंतन, ओप्शन C यहाँ पर राइट आंस को ढूरने के लिए कारे करना या फिर उप्रियोंक्त में से कोई नहीं तो option C किसी समस्या के संबन में वैज्ञानिक धंक से सत्य को ढूरने के लिए कारे करना है ठीके PV यंग क्या कहते हैं जो शोध है यानिकि जो समाजिक शोध या समाजिक अनुसंधान है वह एक वैज्ञा किया राता है ठीके तो यह परिभाशा ध्यान दीजेगा किसने दी है PV यंग ने दी है ठीके option C यहाँ पर राइट आंसर है तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में बस इतना ही आई होप यह आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक करिएग कमेंट करके ज़रू बताइगा चैनल पर अगर आप नए है तो चैनल को भी ज़रू सब्सक्राइब कर लीजेगा और इस वीडियो को जतना हो सके जादा जादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रू करिएगा थैंक्यू